नमस्ते दोस्तों, आप सब कैसे हो? तो आज मैं बना रही हूँ नारियल की चटनी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे लिया हुआ है थोड़ा सा नारियल। आधे से ज़्यादा मैंने नारियल लिया हुआ है, एक मीडियम साइज़ का नारियल लिया था मैंने, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके और इसके जो पीछे का जो ब्लैक कलर का जो छिलका होता है उसको उतार दिया मैंने। उसके बाद इस टाइप में कट कर लिया हुआ है। आप चाहो तो इससे भी ज़्यादा छोटा कर सकते हो। उसके बाद हमने लिया है, ये हमने थोड़े से चने की दाल लिए हुए हमने ये दो चम्मच लिए हुए, मीडियम साइज़ का चम्मच दो चम्मच ले लिया हुआ है हमने चने के दाल। आप चाहो तो कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद हमने दो चम्मच मूंगफली ले लिया हुआ है, इसमें भी आप चाहो तो कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद हमने आधा इंच अदरक लिया हुआ मैंने, जिसको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया हुआ है और इसके छिलके उतार लिए हैं। उसके बाद दो लहसुन की कलियाँ लिया हुआ है मैंने और चार हरी मिर्च लिया हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पर कड़ी पत्ता ले लिया हुआ है, थोड़े से कड़ी पत्ता लिया है मैंने। उसके बाद मैंने स्वाद अनुसार नमक लेना है और थोड़े से मैंने काले सरसों ले लिए हुए, जो राई भी है, राई भी बोलते हैं आप लोग, और दो सूखी मिर्च लिए हुए मैंने। और छौंक लगाने के लिए हम रिफाइंड तेल का यूज़ करेंगे। नारियल आप चाहो तो कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और जो मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें और कमेंट भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करें ताकि हमारी वीडियो आगे भी लोग देख सकें। Thank you so much. तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो इसको मैं एक मिक्सी जार में डाल दूँगी। तो हमने नारियल को एक मिक्सी में डाल दिया हुआ है। अब हरी मिर्च और अदरक और लहसुन जो था वो भी मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अलग से रख देंगे। उससे पहले हमें चने को भून लेना है। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई चढ़ा दी है, एक सूखी कढ़ाई चढ़ा दी है। इसमें हम क्या करेंगे, चने के दाल को डाल देंगे और इसको हमें हल्का ब्राउन तक भून लेना है चने के दाल को। और मूंगफली भी इसी में डाल देंगे हम और दोनों को अच्छे से थोड़ा हम भून लेंगे। हल्का ब्राउन हमें भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो हमारा चने के दाल जो है जल जाएगा। तो देखिए हमारा चना और चने की दाल और मूंगफली अच्छे से भून लिया हमने। अब इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। गैस को हम पहले बंद कर देंगे।
तो देखिए हमने चने की दाल और मूंगफली को अलग-अलग कर लिया। अब मूंगफली के छिलके हमें उतार लेना है, अच्छे से हटा देना है और चने की दाल को थोड़ी देर हम पानी में भिगो के रख देंगे। ये हमने चने की दाल को पानी में थोड़ी देर के लिए भिगो दिया। अब हम क्या करेंगे, मूंगफली के छिलके को हटा लेंगे। तो देखिए हमने मूंगफली के छिलके को हटा लिया है और ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। आप कोई भी अच्छे से साफ़ कपड़े में उसको मूंगफली को डाल के अच्छे से थोड़ा मसल लीजिए, उसके छिलके अलग हो जाएँगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम मूंगफली को भी इसमें डाल देंगे मिक्सी में और हम चने के दाल को भी इसी में डाल देंगे। तो हमने चने की दाल को भी डाल दिया है। अब इसमें हम आधा चम्मच नमक डालेंगे। आप नमक स्वाद अनुसार ही डालिए, आपको जितनी ज़रूरत हो उतना ही। तो मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल दिया और हम जितना हमारा ये सामान है उससे डबल हमें पानी डालना है इसमें। बीच में हमें अगर मिक्सी चलाते टाइम में और भी पानी की ज़रूरत हो तो आप यूज़ कर लेना। अब हम इसे पीस लेते हैं अच्छे से, बिल्कुल हमें बारीक पीसना है, पेस्ट एक तैयार करना है। तो हम इसको पीस के आपको दिखाते हैं। तो देखिए हमने अच्छे से चटनी को तैयार कर लिया है, बिल्कुल बारीक पीस लिया हमने। अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। तो देखिए हमने बाउल में निकाल लिया है। अब हमें इसमें तड़का लगाना है, तो उसकी तैयारी करते हैं हम। तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है और इसको थोड़ा सा हम गैस तेज कर देंगे ताकि जल्दी गर्म हो जाए हमारी कढ़ाई। उसके बाद हम इसमें दो छोटे चम्मच तेल यूज़ करेंगे, रिफाइंड ऑयल। तो हमने दो छोटे चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया, क्योंकि हमें छौंक लगाने के लिए ही चाहिए, तो हम तेल कम से कम यूज़ करेंगे। तो हमारा तेल थोड़ा गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें सरसों और सूखी मिर्च डाल देंगे। तो हमारा तेल गर्म हो चुका है, इस टाइम पे हम सारे चीज़ें डाल देंगे। तो हमारा राई और सूखी मिर्च अच्छे से भून चुका है। अब इस टाइम पे हमने गैस को बंद कर दिया और अब हम करी पत्ता इसमें डाल देंगे। अब हम चटनी में तड़का लगा लेते हैं। तो देखिए हमने चटनी में तड़का लगा लिया। तो हमारा नारियल का चटनी बनकर तैयार हो चुका है। आप इसको uttapam के साथ भी खा सकते हैं, idli के साथ भी और dosa के साथ भी खा सकते हैं। आपको बहुत ही ये रेसिपी पसंद आएगी। आप अपने घर में जल्दी बनाएँ, पाँच मिनट में बन जाती है, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है। तो आप अपने घर में बनाएँ और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much, bye bye.